देवी सती दक्ष प्रजापति की पुत्री थी और भगवान शिव की पहली पत्नी थी। ये बात हम सभी जानते हैं। और देवी सती ने अपने पिता के यज्ञ में कूदकर अपने प्राणों की आहुति दी थी। लेकिन देवी पुराण में इस प्रसंग से जुड़ी और भी बातें बताई गई हैं कि किस तरह से भगवान शिव को भयंकर रूप माँ सती का देखकर भागना पड़ा था। जब mata Sati को पता लगा कि उनके पिता दक्ष प्रजापति यज्ञ का आयोजन कर रहे हैं तो उन्हें, उन्होंने bhagwaan Shiv से कहा कि हम भी यज्ञ में चलते हैं। लेकिन bhagwaan Shiv ने कहा कि बिना बुलाए किसी आयोजन में जाना मृत्यु के तुल्य होता है, इसलिए हमें वहाँ नहीं जाना चाहिए। और तुम्हारे पिता ने ये यज्ञ ही इसीलिए किया है कि मुझे ना बुलाकर वो मेरा अपमान कर सकें। लेकिन mata Sati ने bhagwaan Shiv की ये बातें नहीं मानी और वो जिद करने लगी कि मैं तो अपने पिता के घर यज्ञ में जाऊंगी। तो bhagwaan Shiv ने कहा कि अब तुम मेरे कहने में नहीं रह गई हो, इसलिए जो तेरा मन करे वो तुम करो। ये सुनकर mata Sati को बहुत ही क्रोध आया। उन्होंने सोचा कि पहले तो bhagwaan Shiv ने मुझे पाने के लिए प्रार्थना की थी और अब ये मेरा इस तरह से बोलकर अपमान कर रहे हैं। तो mata Sati ने भयंकर रूप धारण कर लिया। उन्होंने अपने आंखों में से बड़े गुस्से से bhagwaan Shiv की तरफ देखा तो उनकी आंखों से अग्नि निकलने लगी और उनकी भयंकर दाढ़ों को देखकर bhagwaan Shiv डर गए। तो उन्होंने अपनी आंखें बंद कर ली। तो mata Sati बोली कि डरो मत। और फिर bhagwaan Shiv ने धीरे-धीरे अपनी आंखें खोली तो वो mata Sati का भयंकर रूप देखकर डर गए और वहाँ से भागने लगे। तो mata Sati अट्टहास करके गरज पड़ी और माता ने अपनी दस विद्याएं वहाँ पर प्रकट कर दी। bhagwaan Shiv जिधर जाते उन्हें वहाँ पर माता का रूप दिखाई देता। जब उन्होंने खड़े होकर देखा तो सामने माँ काली को देखा तो उन्होंने कहा कि हे श्याम वर्ण वाली, आप कौन हैं और सती कहाँ पे है? तो mata Sati ने कहा कि तुम मुझे नहीं पहचान रहे, मैं ही सती हूँ और ये सारी दस विद्याएं मेरा ही रूप हैं। माता वहाँ पे धूमावती, मातंगी, छिन्नमस्ता, और लोकेशी इन सारे रूपों में प्रकट हुई थी। तो bhagwaan Shiv ने वहाँ पर कहा कि मैंने जो तुम्हें अज्ञानवश कुछ भी अप्रिय तुम्हें लगा है, मैंने जो भी बोला है, मैं उसके लिए क्षमा चाहता हूँ। तो फिर mata Sati अपने रूप में वापस आ गई। तो उन्होंने bhagwaan Shiv से कहा कि मैं अपने पिता के घर यज्ञ में जा रही हूँ और अगर मुझे लगा कि वहाँ पर मेरे पिता ने तुम्हारा अपमान किया है तो मैं, मैं वो यज्ञ पूर्ण नहीं होने दूँगी। इस तरह से ये वाला प्रसंग देवी पुराण में बताया गया है। अगर आपको ये पौराणिक कथा पसंद आई हो तो चैनल को लाइक करें और शेयर करें। जय माता दी।